Hero electric का नाम आपने डेफिनेटली सुना होगा और आपको लगता होगा कि hero electric जो है वो hero motocorp का ही इलेक्ट्रिक डिवीजन है। एक्चुअली ऐसा नहीं है। hero motocorp और hero electric दो डिफरेंट कंपनीज हैं और hero electric जो है ऑफकोर्स मुंजाल फैमिली के ही छोटे भाई जो हैं वो चलाते हैं, बट hero motocorp अभी तक इलेक्ट्रिक गेम में नहीं थे, पर आज वो चेंज हो गया है क्योंकि इन्होंने एक नया ब्रांड लॉन्च किया है विडा, और उसका पहला scooter जो है वो आप ये देख रहे हैं, vida V1 बोला गया है इसे। आ, तो क्या कुछ आपको ये ऑफर करता है और क्या कुछ इसमें आपको देखने को मिलेगा, क्या Range है, Charging क्या है, कितना टाइम लगने वाला है, ऑल ऑफ that, उन सब चीज़ों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। नमस्कार खमागणी दिव्य सज्जनों, my name is Vikas Yogi, you watching icn studio and here is everything that you need to know about the Hero MotoCorp's Vida V1। Alright, तो सबसे पहले मुख्य चीज़ों की बात कर लेते हैं, क्योंकि मोस्ट इलेक्ट्रिक scooter आजकल गैजेट्स हैं, तो गैजेट जैसा ही है। आपको की तो दी गई है, ऑलमोस्ट जो कार्स की की होती है वैसी ही आपको नज़र आएगी, जिसके अंदर दो तीन चीज़ें आपको मिल जाती है। एक ये, इसको बीप कर रहा हूँ, ये बीप कर रहा है बेसिकली, तो फाइंड मी जैसा एक फीचर है, अपने कहीं पे पार्क की है तो आप ढूंढ सकते हो। फिर ये लाइट्स इससे ऑन हो जाती है, अगर आप इसको प्रेस करके रखोगे तो लाइट ऑन हो गई है। और एक जो है वो बूट ओपनर है, यहाँ से शुरू करते हैं क्योंकि यही सबसे मुख्य चीज़ है। ये बीच में से आपको उठाना पड़ेगा। आपको एक बार को लगेगा कि भाई ये क्या क्वालिटी है, बट एक्चुअली क्वालिटी वाइज कोई दिक्कत नहीं है, इसका पर्पज़ है, इस वजह से इसको ऐसा दिया गया है। अब आप जो सबसे मेन चीज़ है उसको देखिए, और वो है इसकी बैटरीज। ये इसको दबा के और फिर आपको घुमाना पड़ता है। एक्चुअली काफ़ी मशक्क़त वाला काम है, कहीं ऐसा ना हो कि इसकी चाबी घूम जाए। यहाँ पे आपको दो बैटरीज मिलती हैं, by the way I P sixty seven rated है, दैट मीन्स स्प्लैश प्रूफ होगी। निकालने के लिए आपको ऐसे दम लगा के खींचना पड़ेगा। बैटरी कैपेसिटी की अगर बात करें, बाय the way इसमें दो वर्जन आते हैं। एक जो वर्जन है Vida V one plus और Vida V one Pro. तो विवा ये Vida V one Pro है, उसकी बैटरीज है। हालांकि इसकी कैपेसिटी की अगर बात करोगे तो कैपेसिटी मतलब कंपनी का क्लेम है three point nine four kilowatt hour आपको मिलेगी, बट ये जो बैटरीज हैं ये एक्चुअली दोनों मिला के 3.4 किलोवाट आवर के आसपास आई है। शायद से जब फाइनल वर्जन होगा तो आपको थ्री पॉइंट नाइन फोर मिलने लग जाएगा, बट अभी के लिए जो बैटरीज में लगाई गई है वो इस तरीके की लगाई गई है। बैटरी भारी है बट इसका पर्पज़ यही है, मतलब दोनों बैटरीज निकल जाती है बाय the way, ऐसा ऐसा नहीं है कि एक फिक्स रहेगी, दो दो बैटरीज हैं, दोनों के दोनों निकल जाती है। और दोनों को आप चार्ज कर सकते हो। इनफैक्ट एक बैटरी से भी अगर आपको चलानी हो गाड़ी तो आप चला सकते हो, वो भी एक इसके अंदर सोल्यूशन को दिया गया है। बहुत लोग जो बिल्डिंग्स में रहते हैं उनके साथ शिकायत यही होती है कि हम नीचे से ढंग से नीचे अगर गाड़ी पार्क करेंगे तो चार्ज नहीं कर पाएंगे, तो ये सोल्यूशन जो है स्वैपेबल वो उनको मिल जाता है, तो उनके लिए वो चीज़ बेहतर हो जाती है। बाकी ऑनेस्टली बहुत ही मशक्क़त का काम है इसे खोलना और बंद करना। कभी लग रहा है मेरे को कि चाबी मुड़ जाएगी। <clears throat> तो ये हो गई बैटरी की बात। बाय the way ये जो स्वैपेबल बैटरी है या रिमूवेबल बैटरी जो टेक्नोलॉजी है ये इन्होंने सोर्स की है गोगोरो से। गोगोरो और hero motocorp ने एक स्ट्रेटेजिक अलायंस किया है, एक जॉइंट वेंचर क्रिएट किया है, जिसकी मदद से hero motocorp उनका जो रिमूवेबल बैटरी है या बैटरी जो सोल्यूशन है बेसिकली वो उनसे ही लेंगे, और साथ में जो नेटवर्क है स्वैपेबल बैटरी नेटवर्क जो है उसको भी इस्टेब्लिश करने में मदद करेंगे। तो एक पूरा इकोसिस्टम बनाने की ये लोग कोशिश कर रहे हैं। तो ये बात हो गई। अब थोड़े नंबर्स की बात कर लेते हैं। और नंबर से पहले आपको बता दूं कि जो इलेक्ट्रिक मोटर है, कैपेसिटी है, वो लगभग आठ बी एच पी के आसपास है। मतलब जो मैक्सिमम पावर आउटपुट आपको 8 बी एच पी मिलेगा। कंटिन्यूस जो पावर है वो 5.2 मिलेगा। अब कंटिन्यूस पावर आउटपुट और मैक्सिमम पावर आउटपुट में फ़र्क ये है कि जब आप किसी सर्टेन मोड में होंगे तो कुछ देर के लिए आप पीक पावर को यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद में कंटिन्यूसली अगर आप चलाओगे जिसमें कि ज़्यादा हीट ना हो बैटरी, वो वाली जो कैपेसिटी होती है, वो वाली जो पावर होती है 5.2 बी एच पी, वो आपको लगातार मिलती रहेगी। पीक टॉर्क का हमें नहीं पता है, हमें ये पता है कि 0 टू 40 करने में 3.2 सेकेंड्स लेता है इसका प्रो वर्जन, और इसका जो Plus वर्जन है वो 3.4 सेकेंड्स लेता है। That makes it one of the fastest accelerating scooter in the segment, ऐसा कंपनी का कहना है। बाकी चलाए नहीं है अभी, जब चलाएंगे तब बात कर लेंगे। बट टॉप Speed जो है उसे कैप करके रखा गया है, 80 के एम पी एच ही रखा गया है। टॉप Speed आपकी उतनी ही रहने वाली है। उसके अलावा क्या है, Range ऑफ कोर्स, क्योंकि battery pack की हमने बात कर ली बट Range की बात नहीं की, तो Range जो है आपको जो Pro वर्जन है वो 167 किलोमीटर की आपको Range ऑफर करता है। ये क्लेम्ड है इनकी, रियलिस्टिकली कितनी होगी अभी पता नहीं है, कभी जब लंबे टाइम के लिए चलाएंगे तभी पता पड़ेगा वो। और जो इसका Plus वर्जन है वो 143 के आसपास आपको Range मैक्सिमम ऑफर करता है। तो ये हो गए नंबर्स की बात। अब थोड़े बहुत डिज़ाइन एलिमेंट्स की अगर आप बात करोगे तो एकदम अनयूजुअल डिज़ाइन है, हमने ऐसी कोई डिज़ाइन देखी नहीं है। मल्टीपल पैनल्स का इस्तेमाल किया गया है, बहुत सारे पार्ट्स हैं, ये अलग, एक अलग पैनल है, ये एक अलग पैनल है, ये एक अलग पैनल है। अगर मुझसे पूछो पर्सनली तो मुझे एथर और जो ओला है उनका फिट एंड फिनिश लेवल्स जो हैं वो थोड़े बेहतर लगते हैं, और उन्होंने less number of parts use किए, उन्होंने बहुत सारे पार्ट्स यूज़ किए हैं जो कि कई बार फ़ायदेमंद हो सकता है। जैसे कि कई बार गाड़ी टकरा जाती है, टकरा जाएगी तो ये वाला पार्ट अगर गया तो ये वाला रिप्लेस हो जाएगा। आ, और वहीं पर अगर आप ओला की बात करो फॉर एग्जांपल, तो बड़े पैनल्स यूज़ किए हैं सारे के सारे, अगर ठुक गया तो पूरा ही चेंज होगा वो, तो वो एक फ़ायदेमंद है चीज़। बाकी एलईडी प्रोजेक्टर्स मिल जाती हैं और लोअर पोजीशन किया गया थोड़ा सा, यूजुअल हम कई बार ऊपर भी देखते हैं। बाकी उसके अलावा क्या है, टायर साइज़ जो है वो I think 12 inch का रखा गया है। एमआरएफ का टायर है, प्रोफाइल कहाँ है इसका, यस 12 इंच का है, 90-90 सेक्शन का है, 12 इंच का है, दोनों फ्रंट और रियर। पीछे की साइड भी आपको एलईडी लाइट ही दी गई है। अगेन डिज़ाइन वाइज अलग नज़र आ रही है। विडा का लोगो, विडा का मीनिंग अगर जाना चाहते हो तो वो है लाइफ, और लाइफ का मीनिंग जाना चाहते हो तो सदगुरु को सुनो। <laughs> हम गाड़ी की बात करेंगे। उसके अलावा एक और चीज़, ये टच स्क्रीन आपको दी गई है, सेवन इंच की है, टी एफ टी डिस्प्ले है। अगर आप किसी भी एंगल से देखोगे तो ऐसा नहीं ऐसा नहीं होता कि वो चेंज हो रही है, हर एंगल से ऑलमोस्ट सिमिलर आपको नजर आती है। तो इसमें मल्टीपल मोड्स दिए गए हैं। मोड समझाने के लिए मेरे को गाड़ी स्टार्ट करनी पड़ेगी। बाय the way गाड़ी खुद ब खुद स्टार्ट हो गई है, जबकि मेन स्टैंड पे खड़ी है, तो मतलब मेन स्टैंड पे हो गाड़ी तो भी स्टार्ट हो जाती है। अब ये ऑफ लिखा हुआ है, ऑफकोर्स मोटर अभी ऑफ है, और ये देख रहे हो आप, मतलब टेक्निकली स्टार्ट हो गई है और और टायर भी मूव कर रहा है एक्चुअली। तो अगर ऐसी किसी जगह पे खड़ी हो तो आपकी गाड़ी चलना शुरू ना हो जाए मेन स्टैंड पे होके, बट यूजुअली थोड़ा मुश्किल होता है ऐसी वाली जगह पे हो तो, तो शायद थोड़ा ईजी नहीं होता है, बट ये थोड़ा वियर्ड है। अगर साइड स्टैंड पे होगे तो ये चीज़ नहीं चलेगी। बट अब मोड्स की बात कर लेते हैं। अभी इको मोड में है और ये राइड मोड हो गया, ये स्पोर्ट मोड हो गया और एक कस्टम मोड अपने हिसाब से आप चेंज कर सकते हो। बट इको मोड में Range देखोगे तो 84 किलोमीटर अभी दिखा रहा है, जबकि बैटरी जो है वो 94% के आसपास चार्ज है, 68 हो गई है राइड मोड में, फिर स्पोर्ट मोड में 56 किलोमीटर्स हो गई है। अभी क्योंकि खड़ी है गाड़ी और उस पर शूट हो रहा है, इसलिए एग्जैक्ट गेज करना कि कितना आपको Range देगी वो गलत होगा। बट हाँ, क्लेम के से अगर बीस तीस बीस परसेंट भी कम हुआ तो भी एक ठीक ठाक Range ऑफर करेंगे। शायद वन ऑफ द हाईएस्ट है ये सेगमेंट में, जो Range वाइज अगर आप देखोगे तो, तो शायद हाईएस्ट ये लोग ही ऑफर करते हैं। अब Charging की अगर आप बात करोगे तो आपका उसमें Charging के जो सोल्यूशन है, जो एक बेसिक चार्जर इसके गाड़ी के साथ में आएगा, वो चार्जर से इसे चार्ज करोगे तो लगभग लगभग आपको छः घंटे के आसपास, छः से सात घंटे के आसपास लगने वाला है दोनों बैटरीज को चार्ज करने में। एक बैटरी को चार्ज करोगे तो उसको आधा कर लो। बाकी फास्ट Charging सोल्यूशन भी है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये ओपन हो जाता है और यहाँ से फास्ट चार्जर लग जाएगा, जो कि 11 किलो वाट तक शायद, I am sorry, जो इन्होंने चार्जर्स लगाए हैं वो 3.3 किलो वाट वाले हैं। आ, तो 3.3 किलो वाट से इन्होंने बोला कि एक घंटे से कम में वो चार्ज हो जाएगा। That mean जो ओरिजिनल चार्जर होगा वो शायद 0.5 या 0.6 किलो वाट के आसपास वाला होना चाहिए। इन्होंने एग्जैक्ट उसकी इन्फॉर्मेशन हमको बताई नहीं है, बट हाँ एक घंटे में चार्ज हो जाएगा अगर फास्ट चार्जर लगा रहे हो। अब यहाँ पे मल्टीपल बटन्स दिए गए हैं। बाय द वे अगर आप ये पूरे हैंडल बार की बात करोगे तो मल्टीपल बटन्स दिए गए हैं। यहाँ पे ये जो बटन्स दिए गए हैं, ये एम आई डी स्क्रॉल कर लो, trip A, trip B, average speed आपको दिखा देगा, ऑडो की रीडिंग बता देगा, नेविगेशन आप एक्चुअली वाया फ़ोन स्टार्ट कर सकते हो, तो यहाँ पे आपको शोकेस होने लग जाएगा, जो कि अच्छी बात है। Turn by turn navigation by the way मिलेगा, ऐसा प्रॉपरली ऐसा गूगल मैप टाइप नहीं मिलेगा आपको। यहाँ पे पास का पास लाइट वाला जो है वो बटन दिया ही गया है। उसके अलावा इंडिकेटर, ये हैजार्ड लैम्प ऑन ऑफ करने का, हॉर्न की आवाज़ बढ़िया है। क्रूज़ कंट्रोल का बटन आपको दिया गया है, तो आप क्रूज़ कर सकते हो। I don't know इस आ, ये सब फैंसी फीचर तो हैं, बट एक scooter में इन सब चीज़ों की ज़रूरत कोई ख़ास होती नहीं है, बट दे दी गई है, अच्छी बात है। आ, बाकी यहाँ पे कुछ टांगना हो टांग सकते हो। ये दो बटन यहाँ पे दिए गए हैं, इससे ऑन या ऑफ करना हो, अब इसका दबाओगे तो देखोगे आप स्क्रीन स्क्रीन ऑफ हो गई है।
और इसके नीचे वाला जो बटन है उससे भी आप चाहें तो जो सीट है वो ओपन हो सकती है। सीट आप अंदर टच स्क्रीन से भी कर सकते हो, ऐप से भी कर सकते हो, तीन चार तरीके से सीट ओपन कर सकते हो। तो सीट ओपन करना आसान है, बस इसे ओपन करना आसान नहीं है। ये ये थोड़ा सा सही हो जाता तो काम हो जाता। अब प्राइसिंग की बात कर लेते हैं फाइनल। तो 1.45 लाख पे इसे लॉन्च किया गया है और जो इसका टॉप एंड वेरिएंट है प्रो, जो ये वाला वेरिएंट है वो 1.59 लाख पे आता है, एक लाख साठ हज़ार। बाकी फिर स्टेट सब्सिडीज़ वगैरह मिल जाएगी तो उसके बाद कम हो जाएगी, but this is what it is. आपको क्या लगता है प्राइसिंग के बारे में वो भी कमेंट सेक्शन में बताइए, और क्या चीज़ें आपको जाननी है ड्राइविंग में, राइडिंग में जब हम करेंगे वो भी प्लीज़ हमें बताइए, हम उसका जवाब उसमें जल्दी से जल्दी देंगे। तो यही कुछ है इस scooter के बारे में। I think almost सारी इन्फॉर्मेशन मैंने शेयर कर दी है, एक्सेप्ट फॉर द राइडिंग जो कि जल्दी होगी। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना और शेयर करना ना भूलिए। अगर कोई सवाल है जो कि रह गए हैं जैसे कि मैंने कहा तो पूछिए, राइड इंप्रेशन में उससे हम पक्का एड्रेस करेंगे। Thank you so much people for watching this video.